कई बार ऐसा होता है कि फ्रिज में रखी चीजों की गंध आपस में मिलकर बद्बू में बदल जाती है या अगर कुछ सड़ जाए तो भी फ्रिज से बद्बू आने लगती है फ्रिज में हम खाने पीने की चीजों को ये सोच कर रखते हैं कि वे वहाँ पर सुरक्षित रहेंगे लेकिन अगर फ्रिज से बद्बू आने लगे तो समझ जाएए कि फ्रिज में रखा आपका सामान सेफ नहीं है ऐसे में फ्रिज की बद्बू दूर करना बेहद जरूरी हो जाता है तो आएए जानते हैं कुछ ऐसे कारगर और आसान घरेर उपायों के बारे में जिससे आप फ्रिज की बद्बू को आसानी से दूर कर सकती है संत्रा या पुदिने के अर्क से जी हा, संद्रा या पुदीने का अर्क फ्रिज की बद्बू को दूर करके उसे एक बहुत ही अच्छी खुश्बू से भर देता है इसमें बद्बू सोखने की शमता होती है आप जिस पानी से फ्रिज साफ कर रही हैं उसमें इनके अर्क की कुछ बूंदे मिला दे आप चाहें तो इसे कटोरी में डार कर हमेशा के लिए रख भी सकती है कॉफी के बीज कॉफी के कुछ बीन्स को कटोरी में रख कर फ्रिज में रख दे फ्रिज की ना केवल बद्बू चली जाएगी बलकि कॉफी की सोंदी खुश्बू भी आने लगेगी नीम्बू अगर आप चाहें तो नीम्बू की कुछ बूंदों को एक कटोरी में पानी के साथ मिला कर रख सकती है या फिर आधे कटे नीम्बू को भी फ्रिज में रख सकती है ये भी एक कारगर तरीका है फ्रिज की बद्बू को दूर करने का न्यूज पेपर न्यूस पेपर फ्रिज की बद्बू को सोख लेता है आप चाहे तो पहले से ही फ्रिज में रखी जाने वाली चीजों को पेपर में लपेट दे ऐसा करने से बद्बू चली जाएगी साथ ही कुछ और भी बातों का ध्यान रखें जिससे आपके फ्रिज में बद्बू की प्रॉब्लम ना हो जो भी सामान फ्रिज में रखने वाले हैं उसे हमेशा ढखकर ही रखे खुले खाने की गंद बाकी सामान के स्वाद को खराब कर सकती है अगर फ्रिज में कुछ गिर जाए तो उसे बिना देर किये साफ कर ले जूस, दूद या सबजी की एक बुंद भी गंद फैलाने का कारण बन सकती है फ्रिज में रखा कोई सामान एक्सपायर हो जाए तो उसे संभाल कर रखने के बजाए तुरंत फेक दे साथ ही फ्रिज में जरुवत से जादा सामान कभी भी न रखे जादा सामान रखने से इसके खराब होने का खत्रा बना रहता है तो ये कुछ ऐसे उपाय हैं जिससे आप अपने फ्रिज के बद्गु को आसानी से दूर कर सकती है आई होप ये टिप्स आपके काम आएंगे ऐसे ही टिप्स के लिए सब्सक्राइब टू हर जिंदगी